नवस्ते सातियों, मैं सतिश कुमार पी बेंगलूर ग्रामेंजिला हुसकोटे तालुक्के सरकारी हाइस्कूल हासिगाल में हिंदी अध्यापक्के तवर पर कारे रत हूँ सुविचार के साथ कक्षा की शुरुवात करेंगे तिनका कभु होना निंदी ये जो पावंतर होई कभु उड़ी आंकिन पड़े तो पीर गनेरी होई तात पर ये कुछ छोटे से तिनके की भी निंदा ना करो जो तुमारे पावं के नीचे दब जाता है यदि कभी वो तिनका उड़कर आंक में आगिरे तो कितनी गहरी पीडा होती है इसलिए हमें किसी व्यक्ति या आवस्तु के उपेक्षा नई करनी चाहिए बच्चो आज हम नवी कक्षा तुरुथिय बाशा हिंदी का गध्यपाट पड़ेंगे मकले इदिना नावू वंबत्तने तरगती तुरुथिय बाशे हिंदीय गध्यपाट वनना अधेन अमाड़ोना अमारा देश भारत है भारत स्वर्ग सुंदर देश है भारत में अनिएक महापुरिश जन में है और उन्होंने वीदेशों में भी भारत की कीरती फेल आई है अब मैं आपको एक आवाज सुना रहा हूँ द्यान से सुनियेगा sisters and brothers of America हूँ भारत वारत इस में वेश अविप है in response to the warm and cordial welcome which you have given us. क्या आपने सूनी है? यह आवाज किस महापूरश की है? क्या, आप आनमान लगा सकते है? यह आवाज स्वामी विवेकंद की है गुरू जी. हाँ, बिल्कुल टीक है. यह आवाज स्वामी विवेकंद की है. स्वामी विवेकानन के बारे में आप क्या जानते हैं? आईए बच्चों, आज हम स्वामी विवेकानन के बारे में कुछ अच्ची अच्ची बातें पढेंगे. यहाँ पर स्वामी विवेकानन जी का बावचित्र है. क्या दिखाई दे रहा हैं? पाट की विदा जीवनी है, जीवनी माने जीवन की कता, अंग्रेजी में भयोग्रफे केते हैं, कन्रड़ दल्ली जीवन चरित्रेंता करेते हैं, पाट का आशे, इस पाट में स्वामी विवेकानन्द की महानुता के परचे के साथ देश प्रेम की प्रेरणा भी प्राप्त कर सकते हैं लेकक का परचे इस पाट के लेकक डाक्टर जगदी श्रिचेंद्र मातुर जी हैं देखे बचो परदे पर मातुर जी का चित्र दिखाई दे रहे ना इनका जन 16 जुलाई 1917 को उत्रप्रदेश के बुलन शाहजिले के कुर्जा में हुआ था प्रारंबिक शिक्षा कुर्जा में हुई उच्चु शिक्षा यूइंग क्रिष्चियन कालेज इलहाबाद और प्रयाग विश्वईद्याले में हुई इन्होंने भारत के किशोर भालक बालिकावों के समक्ष आदर्श प्रश्तुत करने के लिए अनेक महापुरिशों की जीवनिया लिकी हैं आगे बढ़ेंगे अब मैं इस पाट का वाचन कर रहा हूँ ध्यान से सुनियेगा मैं जैसा पड़ूंगा आब भी वैसा दाराएंगे देखे बच्चों प्रिष्ट संक्या उन्नीस से भारत के इतिहास में स्वामी विवेकानन्द का नाम अमर है स्वामी वेकानन्द का जन भारा जन्वरी अटारा सव तिरसट को कलकत्ता के एक कायस्त गराने में हुआ था उनके बच्चपन का नाम नरेंदर देव था उनके पिता श्री विश्वनात दत एक प्रतिष्टित वकील थे उनकी माता श्रीमती भोनेश्वरी देवी दर्मपरायन महिला थी नरेंदर आरम से ही पढ़ाई लिकाई में बड़े तेज थे अपने स्कूल में सर्व प्रतम रहा करते थे अध्येन खाल में उनकी रुची व्याक्यान देने और विचारों के आधान प्रदान करने में थी विवेकानन्द के गुरु रामकृष्ण प्रममस्ते उनहोंने अपने गुरु के संदेश का प्रसार करना चाहा अब हम इस इकाई के अंथर्गत आनेवाले नईये शब्दोंक अर्त जानेंगे ब्रमन करना ब्रमन करना माने घूमना कन्नडदल्ली प्रवासा माडूवदू अतवा पर्यटिने माडूवदू उन्तेली करितीवे मक्ले वाक्य प्रयोग माई ने एक महीने में पूरे भारत का ब्रमन किया भौरा पूलों का ब्रमन करता है प्रतिश्ठित प्रतिश्ठित माने प्रसिद्ध अंग्रेजिमें फेमस क्या वाक्य बनाएंगे अगला शब्द जो है रुच्छी रुच्छी माने आ सकती अंग्रेजिमें इंट्रेस्ट वाक्य बनाएंगे मुझे केलने में रुच्छी है जिग्यासा जिग्यासा माने जानने की इच्छा क्यूरियासिटी तिलकोल बेकों तकंता वंदू हम बला वाक्य प्रयोक करेंगे मुझे संगीत सीखने में जिग्यासा है मुग्द इस शब्द से क्या आर्थ निकलता है? मोहेत वाक्य बनाएंगे? मेरा घाना सुनकर लोग मुग्द हो गए व्याक्यान व्याक्यान माने भाशन स्पेच वाक्य प्रयोक करेंगे? अब्दूल खलाम जी का व्याक्यान बहुत तो बढ़िया था आगे बढ़ते हैं स्वामी विवेकानन्द ने देश विदेश में ब्रहमन कर क्या प्रसार किया? स्वामी विवेकानन्द ने देश विदेश में ब्रहमन करके भारतिय धर्म और दर्शन का प्रसार किया तता समाज सेवा का नया मार्ग दिखाया विवेकानन्द का जन कब हुआ और कहा हुआ स्वामी विवेकानन्द का जन 12 जन्वरी 1813 को कलकत्ता के एक खायस्त गराने में हुआ था उनके बचपन का नाम क्या था? उनके बचपन का नाम नरेंदर देव था उनके पिता और माता कों थे? उनके पिता विश्वनात दत्त एक प्रतिष्टित वकील थे वकील माने लायर अवर तंदेवरु प्रसिद्ध लायर आगिदरु मकले उनकी माता श्रीमती भूनेश्वरी देवी धर्म परायन महिला थी, धर्म का पालन करने वाला अर्थत श्रीमती भूनेश्वरी देवी धर्म का पालन करने वाली महिला थी श्रीमत्यी बोनिश्वरी देवियोवरों धर्मनिष्ट महिले हागिदरू. आगे बढ़ेंगे? भालक नरेंदर का शरेर कैसाता? भालक नरेंदर का शरेर स्वास्त, सुडवल और सुंधर्ता. नरेंदर को किनकिन में आनन मिलता था, नरेंदर को खुष्टी लडने में, दवड लगाने, गुड सवारी करने में उन्हें बढ़ा आनन्द मिलता था. वे संगेत एवं केलकोद की प्रतियोगितावं में भी बागलिया करते थे. आगे बढ़ते हैं, नरेंदर पढ़ाई लिकाई में कैसे थे? नरेंदर आरम सेही पढ़ाई लिकाई में बड़े थे जुथे. वे अपने स्कोल में सरुप्रतम रहा करते थे. अवरु यावाखलुन सहा अवर शाले यल्ली प्रतम श्रेनी यल्ली उत्तियर नराक्ता इदरू. नीवो अश्टे मक्ले, नीवु सहा इम्मधी मशाले यल् में उत्तियर नराक्ता इदरू. अगे चलेंगे? अध्येन खाल में उनकी रुची किन-किन विशयों में थी. अध्येन खाल में उनकी रुची व्याक्यान देने आउर विचारों को आधान-प्रदान करने में थी. किशोर आवस्ता में ही नरेंद्र किन-किन विचारों में तल्लीन रहते थे? किशोर आवस्ता में नरेंद्र दार्शनिक एवं धार्मिक विचारों में तल्लीन रहते थे. आगे बढ़ते हैं. एक दिन नरेंद्र किन के पास पहुँँचे? एक दिन नरेंद्र रामकृष्ण परमहंस के पास पहुँचे और अपनी जिग्यासा उने के सुनाई? नरेंद्र के गुरू अर्थाद स्वामी विवीकानन्द के गुरू कोवंते? स्वामी विवीकानन्द के गुरू रामकृष्ण परमहंस थे. रामकृष्ण परमहंस ने नरेंद्र को अपना शिष्य स्वीकार किया. आगे बढ़ते हैं। स्वामी विवीकानंदिने क्या प्रसार करना चाहा? स्वामी विवीकानंदिने अपने गुरु रामक्रिष्ण परमहांस के संदेशों को प्रसार करना चाहा. स्वामी विवीकानंदरो तम्म गुरुगळा गिर्थकन्त रामक्रिष्ण परमहमसर संदेशगले निवे अवोगलंदा प्रसारमाणो दिक्के बैस्तारे मक्ले जनता को सत्की राह दिखाने के लिए सितंबर सन अठारा सव तिराना बेको वे कहा गये? हाँ, सैउक्तराज अमरीका गये देखे बच्चों, सैउक्तराज अमरीका का बोपट दिकाई देराए ना? आगे बड़ेंगे, उस समय वहा शिकागोनगर में क्या हो रहता? उस समय शिकागोनगर में सर्वदरम सम्मेलन हो रहता? इस महासबा में विवे अनंदने किनकिन विचारों पर बाशन दिया. इस महासबा में विवेकानंदने भारतिय धर्म और तत्वग्यान पर पाशन दिया। उनका बाशन कैसाता? उनका बाशन बड़ा घंबीर और रुदेश परशीता। उनकी वानी सुनकर श्रोथागन मुध्ध हो गये। अब हम स्वामी वेकानंजी का बाशन देखेंगे। अमेरिकी बहनों और भाईयों, आपके इस इसनेह पून और जोरदार स्वागत से मेरा हिर्दय आपार हर्श से भर गया है। मैं आपको दुन्या के सबसे पौरानिक भिक्षूं की तरफ से धन्यवाद देता हूँ। मैं आपको सभी धर्मों की जन्नी की तरफ से धन्यवाद देता हूँ। मेरा धन्यवाद उन वक्ताओं को भी जिन्हों ने इस मन्च से यह कहा कि दुनिया में सहनशीलता का विचार सुदूर पूरब के देशों से फैला है। मुझे गर्व है कि मैं एक ऐसे धर्म से हूँ जिसने दुनिया को सहनशीलता और सार्व भौमिक स्विक्रिती का पाट पढ़ाया है। हम सिर्फ सार्व भौमिक स्विक्रिती के विच्वास नहीं रखते बलकि हम विश्व के सभी धर्मों को सत्य के रूप में स्विकार करते हैं। मुझे गर्व है कि मैं एक ऐसे देशते हूँ जिसने इस धर्ती के सभी देशों के सताय गए लोगों को शरण दी है। मुझे यह बताते हुए गर्व हो रहा है कि हमने अपने हिदय में उन इस्राइलियों की शुद्धतम इस्मितियां बचा कर रखी है जिनके मंदिरों को रोमनों ने तोड़ तोड़ कर खंडहर बना दिया और तब उन्होंने दक्षिर भारत में शरंड ली मुझे इस बात का गर्व है कि मैं एक ऐसे धर्म से हूँ जिसने महान पार्शी देश के अवशेशों को शरंड दी और अभी भी उन्हें बढ़ावा दे रहा है भाईयों मैं आपको एक श्लोग की कुछ पंक्तियां सुनाना चाहूंगा जिसे मैंने बचपन से इसमरण किया और दोहराया है और जो रोज करोडों व्यक्तियों द्वारा हर दिन दोहराया जाता है जिस तरह विभिन धाराओं की उत्पत्ति विभिन श्रोतों से होती है उसी प्रकार मनुष्य अपनी इच्छा के अनुरूप अलग-अलग मार्ग चुनता है वो देखने में भले सीधे सादे या तेड़े मेड़े लगें पर सभी भगवान तक ही जाते हैं वर्तमान सम्मेलन जो की आज तक की सबसे पवित्व सभाओं में से है स्वयम में गीता में बताये गए एक सिधान का प्रमाण है जो भी मुस्तक आता है चाहे किसी भी रूप में मैं उस तक पहुशता हूं सभी मनुष्य विभिन मार्गों पे संघर्ष कर रहे हैं जिसका अंत मुझमें है सांप्रदाइक्ता कटरता और इसके भयानक वन्शज हट धर्मिता लंबे समय से प्रित्वी को अपने शिकंजे में जकड़े हुए हैं इन्हों में प्रित्वी को हिंसा से भर दिया है कितनी बार ही धर्ती खून से लाल हुई है कितनी ही सभिताओं का विन इमीद है कि आज इस सम्मेलन का शंखनाद सभी हट धर्मिता हर तरह के क्लेश चाहे वो तलवार से हो या कलम से और हर एक मनुष्य जो की एक ही लक्ष की तरफ बढ़ रहे हैं कि बीच की दुर्भावनाओं का विनाश करेगा क्या आपने देखा हैं कैसा लगा अच्चा लगा ना नोडी मकले आवरा बाशना येश्ट्रंदु गंबीरवा गित्तु आगे रोधेया मुट्टु आगित्तु मकले आगे बढ़ेंगे भाशाकारी भाशाकारी के अंतरगत हम लिंग परिवर्तन के नियमों के बारे में जानेंगे सबसे पहले लिंग लिंग की परिवाशा लिंग की परिवाशा क्या है शब्द की जाती को लिंग केते हैं संग्या के जिस रूप से व्यक्ति या वस्तु की नर या माधा जाती का बोध हो व्याकरण में उसे लिंग केते हैं हिंदी में सिर्फ दोही लिंग है पुलिंग और स्त्री लिंग यहा नपुम्सक लिंग नहीं है जिस शब्द से पुरुष जाती का बोध हो उसे पुलिंग केते हैं उदाहन के लिए लड़का, बेठा, खुत्ता, आदी जिस शब्द से स्त्री जाती का बोध हो उसे स्त्री लिंग केते हैं उदाहन के लिए लड़की, बेठी, खुत्तिया, आदी क्या अब लिंग परिवर्त्तन के नेम को जानेंगे यहाँ देखिए बच्चों देवर सेट नवकर ये अकारांत पुल्लिंग शब्द है इस प्रकार अकारांत पुल्लिंग शब्द के अंत में आनी लगाने से स्त्रीलिंग बनता है उदाहन के लिए देवर देवरानी सेट सेठानी नवकर नवकरानी समझ में है ना क्या दूसरा नियम जानेंगे यहाँ देखिए बच्चों भाग्यवान, रूपवान, पुत्रवान, पलवान इस प्रकार पुल्लिंग शब्द के अंत में वान का वती करने से स्त्रीलिंग रूप बनता है जैसे बाग्यवान भाग्यवथी, रोपवान रूपवथी, पुत्रवान पुत्रवथी, बलवान भलवथी आगे चलेंगे, इन शब्दों को द्यान से देखिए बच्चों, भुद्धिमान श्ट्रीमान इस प्रकार शब्द के अंत में मान का मती करने से स्ट्रेलिंग बनता है हुदाहर्ण के लिए बुद्धिमान बुद्धिमती, श्रीमान श्रीमती, समझ मैं है ना? अगला नियम जो है, जानेंगे? इन शब्दों को द्यान से देखिए बच्चों, नेता, अभिनेता, विदाता इस प्रकार पुल्लिंग शब्द के अंत में थाका त्री करने से स्ट्रेलिंग बनता है जैसे नेता, नेत्री, अभिनेता, अभिनेत्री, विधाता, विधात्री अगला नियम जानेंगे स्वामी अनुयाई इस प्रकार पुल्लिंग शब्द के अंत में नी जोडने से स्त्रीलिंग बनता है नी प्रत्य लगाने से पहले मूल शब्द को इकार अंत में पदलना होगा उदहर्ण के लिए स्वामी स्वामी नी अनुयाई अनुयाई नी और कुछ नेम है अगली कक्षा में जानेंगे समझ मैं आना आगे बढ़ेंगे अब मैं आपको एक गत्विदी दे रहा हूँ यहाँ कुछ वर्ण इधर उदर हो गये हैं उन्हें सही जगह पर लिखकर शब्द बनाना है अपनी कापियों में लिखना है आपको मैं 30 सेकिंड्स का समय दे रहा हूँ आपका समय शुरू हो रहा है आपका समय समाप्त हो गया क्या उतर देखेंगे देखिए बच्चों अपनी कापियों में आपने जो लिखा है सही या गलत इसके साथ तुल्ला कीजिये बच्चों ताव बर्दिर्वंत अंदो सरी इदया अतवा इल्वायम्बुदन्ना इदर जुत्ते थाले नूडि मक्ले स्वामी वेकानन जीके महत्तुपोर्ण नारों को तुनिये कोच महत्तुपोर्ण नारे ये हैं आप भी ऐसे अन्य महापुरशों के नारों का संग्रह कीजिये विवेकवानी उठो जागो और तब तक नहीं रुको जबु तक लक्षिन्ना प्राप्त हो जाए विवेकवानी एली यद्धेली गुरी मुट्टुवत तनक निल्लदिरे विवेकवानी दिल अवर दिमाक्के ठकरावमें दिल्की सुनों विवेकवानी निम्म बुद्धी मत्तु रुदयक्के संगर्षा नडिवत तिरुवागा रुदयद मातनने केलिरी विवेकवानी संगर्ष जितना कटिन होगा जीत उतनीही शांदार होगी विवेकवानी संगर्ष यष्टंदु कटिनवागिर्वोदो गेलुवु अस्टे उत्तमवागिर्वोदु विवेकवानी सबसे बड़ी हानी अपने आत्मविश्वास का कोना है विवेकवानी यल्लादिक्किन्त दुड़्डा हानी यंदरे तम्मवाद्मविश्वास मन्नु कळिदु कुल्डुवुदु विवेकवानी खुद्कु कमजोर समुजनाही समसे बड़ा पाप है विवेकवानी स्वतहा तन्नन्नु दुर्ब्बल नेंदु तिलदु कुल्डुवुदे महापापा इन प्रश्णों के उत्तर देजिये नारेंद्र पढ़ने में कैसे थे? बड़े थेज थे? बहुत कूब दूसरा प्रश्ण विवेकानन्द के गुरु कौन थे? रामकृष्ण परमहमस थे? बहुत बढ़िया तिस्तरा प्रश्ण विवेकानन्द की रुची किन-किन विश्यों में थी? व्याक्यान देने और विचारों को आदान प्रदान करने में थी अब तो बहुत होशियर है निमनलिकित शब्दों का अन्यलिंग रुप बताए जेट नेता स्वामी श्रीमान बलवान जेट जेटानी नेता नेतری स्वामी स्वामिनी श्रीमान श्रीमती बलवान बलवती आप तो बहुत होशियर है बच्चों ग्रहकारी स्वामी विवेकानंद की शिक्षा के बारे में लिकिये दूसरा प्रश्ण स्वामी विवेकानंद का भाषन कैसा था दीसरा प्रश्ण पुल्लिंग आउट स्थ्रीलिंग शब्दों का अलग-अलग करके लिकिये नर, अनुयायिनी, नवकर, पुत्री, वर, विधुर, साधु, श्रीमती, सम्राट, सेविका प्रश्ण मैं दोरा राहों पहला प्रश्ण स्वामी विवेकानंद की शिक्षा के बारे में लिकिये दोसरा प्रश्ण स्वामी विवेकानंद का बाशन के साथा तीसरा प्रश्ण उल्लिंग आउर त्रीलिंग शब्दों का अलग-अलग करके लिकिये नर, अनुया इनी, नावकर, पुत्री, वर, विधुर, साधु, श्रीमती, सम्राट, रेविका ओमर करके अपने अध्यापक को दिकाना है पाटके आगी के बाग को अगली कक्षा में देखेंगे धनिवाद